नमस्कार प्यारे मित्रों जै माता दी मित्रों आप शबी का बहुत स्वागत है मित्रों आपके देनिक रासिफल की बात करनी जा रही है पांच अगस्त गुरु बार मित्रों आज के दिन ग्रह गोचर के अनुशार किस तरह से प्लान करें ताकि दिन खाश बने जानने के लिए अन्त तक जरूर बने रहे चलिए शुरुबात करते हैं आज के पंचांग से पंचांग के अगर बाद करें तो पांच अगस्त गुरु बार का दिन रहेगा और श्रावन महा के कृष्ण पक्ष की दुवादिशी तिथी रहेगी साम पांच बसकर नौ मिनट तक इसके पस्चाथ त्रियोदिशी तिथी आरंभ हो जाएगी आद्रा नक्षत रहेगा सुभाज 6 बसकर 36 मिनट तक योग की वाद करें तो हर्शन योग रहेगा रात्री एक बसकर 13 मिनट तक इसके पस्चाथ बज्र योग आरंभ हो जाएगी सोरी रासी रहेगा करक रासी पर और चंद्रमा इस दिन मेथून रासी से गोशर करेंगे आज का अब जित मुर्थ का समय रहेगा दो पहर के 12 बसकर 6 मिनट से 12 बसकर 58 मिनट तक यह समय नए कारी की शुरुबात बिलकुल कर सकती है आज का आशुप समय यानि राहु कल की बात करीत हूँ दो पहर के 2 बसकर 10 मिनट से 3 बसकर 47 मिनट तक यह समय निवेश करने से बचना चाहिए क्योंकि यह समय औसुप माना जाता है चलिए बात करती ही आपके देनिक रासिफल करने रासिजात को आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहेगा अगर आप बैपारी करती हैं तो बैपार आपका अच्छा जलेगा और सहकर्मियों के सयोग से आज सभी कारियों में सफलता मिलेगी काम का अधिक बोज आपको मानशिक और सारिक रूप से ठका हुआ महसूस करा सकता है करन्यारासिजातकों काम के सिल्सिले में आप प्रवास पर भी जा सकती हैं लेकिन सेहत को लेकर सतरक रहने की जरूवत है और उच्छ अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रह सकती है करन्यारासिजातकों खुशी और खुशी के पिछी पैसा खर्च होगा और संतान को लेकर कुछ चिंताएं बनी रहेगी करन्यारासिजातकों आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है आज आप कुछ ऐसा हाशिल करने में शक्छम होंगे जिसकी आपको बहुत कम उम्मिद थी करन्यारासिजातकों आज आपके दिमाग में कुछ नए रशनात्मक विचार आएंगे जिसकी आप बखोवी इस्तिमाल भी करेंगे कन्यारासिजात को आफिस में हर कोई आपके काम से खुश होंगे और बॉस आज आप से बहुत खुश होंगे साथ ही आपके जुनियर्स भी आप से शिखने आएंगे और आज किसी महिला मित्र से आज आपकी मुलाकात हो शकती है जो कि आपके लिए लापदायक रह सकता है साथ ही आप इस टेशन से बाहर जाने का मना कर सकती है और सेहत के लिहाज से दिन आज अच्छा रहेगा उतार चढ़ाव के इस्तिति खत्म हो सकती है और सिवलिंग पर जल चढ़ाएं सुक शांती बना रहेगा कन्या राशी जातकों तो ये था आपका देनिक राशी फल अगर इन सभी जानकारियों से आप सहमत है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दी साथ ही सच्चे मन्च से कमेंट बॉक्स में जय लक्षमी नारायन जरूर लिख दे धन्यवाद दीन आपका शुब रहे कल्यान करे शुरी हरी आपका